काफी टाइम से एक ऐड जो है वो बार बार सामने आ रही थी। वो ऐड जो दरअसल हरियाणवी एक वेब सीरीज है सेफ हाउस, तो आज की वीडियो में उसी के बारे में बात करने वाले हैं, सेफ हाउस वेब सीरीज के बारे में, जो एक Haryanvi web series है। तो ये जब ऐड बार बार सामने आ रही थी तो एक इच्छा भी थी कि यार एक बार देखा तो जाए, क्योंकि जब ये एक ऐप लॉन्च हुई थी स्टेज Haryanvi Movies और वीडियोज करके, इसके अंदर हरियाणा का ही कंटेंट डाला जाता है उनकी अपनी हरियाणा लैंग्वेज के अंदर, तो एक हरियाणा का होते हुए तो एक इच्छा आती थी कि अपने स्टेट की चीज़ों को देखा तो जाए कि कैसी चीज़ें इसके अंदर आ रही हैं, अगर अच्छी है तो उसको प्रमोट किया जाए, अगर बुरी हैं तो उसके ऊपर भी बात की जाए। तो वहां पर जब मैंने इस सीरीज को स्टार्ट किया, टोटल इसके अंदर छह एपिसोड हैं, जब इस सीरीज को देखना शुरू किया तो देखते वक्त या फिर आ, मतलब इसको खत्म कर लिया, तो मैं <laughs> ये सोच रहा था यार इससे भी खराब चीज मैंने जिंदगी में क्या देखी है। मतलब वो कब किसी भी सेगमेंट में इस सीरीज के बारे में बात कर लो, भले ही इसका डायरेक्शन, भले ही इसकी परफॉर्मेंस, मतलब कुछ भी, even audio quality, video quality इतनी घटिया तरीके से रिप्रेजेंट की गई है। एक तो देखते वक्त सर में दर्द हो रहा था यार, मैं इसको झेलना पड़ रहा है मुझे, क्योंकि एक बार शुरू किया था मैं एट the end तक पहुंचना चाह रहा था कि मतलब शुरू से लेकर आखिर तक तुम बताना क्या चाहते हो, मतलब जो इसके मेकर्स हैं उनके दिमाग में क्या चल रहा है, वो किस तरीके की आइडियोलॉजी या फिर किस तरह का एंटरटेनमेंट हमें प्रोवाइड करवाना चाहते हैं, वो मैं देखना चाह रहा था। और एट the end जब पहुंचता हूं इस सीरीज के एंड पे तो भाई साहब कुछ भी नहीं मिलता, नील बटे सन्नाटा मिलता। खैर हम बात कर लेते हैं एक बार इस सीरीज में दिखाई गई कहानी के बारे में। दो इंसान आपस में प्यार करते हैं और दोनों ही भागकर शादी कर लेते हैं, क्योंकि वो दोनों ही सेम गांव से, यानी सेम ये लड़का और लड़की दोनों ही एक उसी विलेज, उसी गांव से होते हैं। देखो हरियाणा के अगर या फिर आप गांव में रहने वाले होते हैं तो आपको पता होता है कि सेम गांव के रहने वाले जो लड़का लड़की हैं वो शादी नहीं करते हैं। तो एक उसकी चीज को इसमें दिखाया गया, इशू उठाया गया, इशू इसमें उठाया गया है या फिर उस इशू का फायदा उठाया गया है, खैर ये मुझे समझ में नहीं आया। तो इसमें जैसा दिखाया गया कि लड़का लड़की भागते हैं, सेम गांव के होते हैं, वो शादी कर लेते हैं। फिर उसके बाद इसमें आगे बढ़ते हुए दिखाया गया कि सेम गोत्र के अंदर शादी हो रही है। हिंदू के हिंदू में जो होता है ना वो सेम गोत्र के अंदर शादी नहीं होती है क्योंकि वो भाई बहन माने जाते हैं। अब आगे बढ़ते हुए इन्होंने दिखा दिया कि जो चाचा चाची हैं और मतलब जो चाचा हैं जो ओरिजिनल मतलब सगे सगे जो चाचा हैं, एक चाचा की लड़की एक चाचा का लड़का, दोनों भाग गए हैं, वो शादी कर रहे हैं। तो ये कॉन्सेप्ट इसके अंदर दिखाया गया है। एक तो इसमें जब जैसे जिस तरीके के दिखाया जाता है, जो करेक्टर इसके अंदर दिखाए गए हैं, एक तो उनकी मुझे देखकर ही गुस्सा आ रहा था यार, मंद बुद्धि से, नलायक से, गंवार से उन्होंने बिठा रखे हैं वहां पर। जैसे उनके बात करने का जो ढंग है, इवन जैसे वो रिएक्ट कर रहे हैं, मतलब कोई भी, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि भाषा के आधार पर नहीं, बात करनी अक्ल से तो होती है ना कि हाँ हम क्या बात कर रहे हैं, लॉजिकल हो रही है, इलॉजिकल चीजें हो रही हैं, तो उस सेंस के ऊपर बात कर रहा हूं मैं। कोई भी उनमें सेंस नहीं है बात करने का सही ढंग से बात। ये, मैं ये कह सकता हूं कि जैसा डायरेक्शन मतलब कि राइटर ने लिख के दिया होगा वो तो वैसा ही कर रहे थे परफॉर्मेंस के तौर पे। भाई परफॉर्मेंस भी तो इतनी घटिया थी उनकी।
वहां पर देख कर तो एक तो गुस्सा बहुत आ रहा था और एक जी मचला रहा था, यार क्या देख रहा हूं, इसको बंद कर दूं ना यार, उल्टी पड़ जाएगी यार, इसको आगे देखूंगा तो। फिर भी हिम्मत करके इसको आगे देखा। अब मैं इसके आखिर तक पहुंचा, मुझे यार जानना था कि तुम इसका रिजल्ट क्या दिखाना चाहते हो, क्या मैसेज देना चाहते हो, क्या मैसेज कन्वे करना चाहते हो सोसाइटी को, या फिर तुम्हारा मकसद क्या है इसको बनाने का। और कुछ भी नहीं है, बस रैंडमली बना दी गई है, बिना सर पैर की कहानी इसके अंदर चलती है, इलॉजिकल बातें हो रही हैं, कौन सा कल्चर दिखा रहे हो, क्या दिखा रहे हो, किस चीज में। अब जो चाचा चाची के भागे हैं वो धर्म कन्वर्ट कर रहे हैं, तुम्हारा मतलब क्या है? जज बैठे हैं, जज वहां पर गालियां दे रहे हैं, भैया जज भी गालियां दे रहे हैं वहां पर, माँ बहन की गालियां चल रही हैं उनके ऊपर से। आ, फिर उसके बाद उन चप, जज को चप्पलें पड़ रही हैं। <laughs> तो ये कोर्ट का हाल उसके अंदर दिखाया जाता है। खैर जब ये सीरीज रिलीज होने वाली थी उससे पहले इसके ऊपर एक जो मैंने पढ़ा था, एक इल्जाम इसके ऊपर लगा दिया, केस कर दिया गया था कि आपने इस सीरीज के अंदर मतलब कोर्ट की अवहेलना की है, उसके बारे में आपने गलत इमेज इसकी रिप्रेजेंट की है। तो शायद यही होगा वो सीन जिसके अंदर जज को मतलब चप्पल मारी जाती है या जिस तरीके का रिप्रेजेंट, <laughs> इतनी गंदी गंदी गालियां इस तरीके की इसमें दिखाई गई हैं। और जब ये सीरीज मैं देखने की मैंने सोची थी ना, तो मेरा कोई इसका सब्सक्रिप्शन नहीं था मेरे पास, तो मैंने किसी भाई बंधु के पास फोन किया, पूछा उनसे, भाई साहब किसी के पास सब्सक्रिप्शन हो तो बता दो, क्योंकि मैं ऑलरेडी डर रहा था जिस तरीके की सीरीज आ, मैं मतलब या मूवीज मैंने देखी हैं या फिर जैसे नाटक मैंने देखे हैं हरियाणा के, तो मुझे एक डर था कि यार पैसे मैं एक बार अभी नहीं लगाऊंगा, एक बार देख लेते हैं कि कैसा वर्क है, अगर अच्छा निकलता है तो डेफिनेटली पैसे लगाए जाएंगे। और शुक्र है, मैं खुश हूं कि मैंने नहीं लगाए, किसी का मुझे मिल गया भाई बंधु का और मैंने उसका यूज कर लिया। एक हमेशा से इच्छा थी कि जैसे कि हरियाणा का जो सिनेमा का सेक्टर है वो बहुत ज्यादा ग्रो करे, जैसे पंजाब में जो सिनेमा का सेक्टर है उनकी जो आप उनकी क्वालिटी देखते हैं तो बहुत मतलब अच्छा लगता है यार, इतनी जबरदस्त वो क्वालिटी देते हैं। लेकिन अभी भी मुझे लगता है कि ये जो हरियाणा का सिनेमा का सेक्टर है वो अभी भी इतना ग्रो हुआ ही नहीं, इतना क्या बहुत अभी बहुत वर्क बाकी है। जिस तरीके का अभी शो देखा है, जिस तरीके की रिप्रेजेंट चल रही है, आ, कहानी एकदम बिना सर पैर की कहानी है, रत्ती भर भी उसके अंदर कोई इंटरेस्ट नहीं आएगा, इवन इरिटेशन जरूर हो जाएगी, असहनीय सीरीज कह सकता हूं इसको मैं। फिर परफॉर्मेंस पे आता हूं मैं, भाई साहब वो परफॉर्मेंस इतनी फुद्दू परफॉर्मेंस यार, इतनी फुद्दू परफॉर्मेंस, मैं कह सकता हूं कि जो यूट्यूबर्स है ना वो लाख गुना बेटर काम करते हैं। ये जो इसके अंदर पैसा खर्च करके, मैं देखो फ्री ऑफ कॉस्ट होता ना तब मैं कुछ नहीं कहता, लेकिन इसको कॉस्ट मतलब इसके ऊपर पैसा देकर ये ये कचरा देखने को मिल रहा है। जो है वो है बोला जाएगा, कचरा है तो उसको कचरा ही बोला जाएगा। मतलब इसके ऊपर चार सौ रुपए दो साल के, तब ये ये इस तरीके के कचरे देखने का आपको मिलेंगे जिसके अंदर कोई सेंस नहीं है, भर भर के गालियां होंगी, कोई भी उसके अंदर एक रिजल्ट नहीं निकलता है कि किस तरीके की क्या थीम है। एटलीस्ट डिसाइड तो कर लो ना क्या दिखाना चाह रहे हो, उसकी थीम क्या है तुम्हारे शो की, वो ही डिसाइड नहीं है इसके अंदर। फिर परफॉर्मेंस उसके अंदर रही से कचरा है। फिर उसके बाद आता है ऑडियो क्वालिटी। इवन यार ऑडियो क्वालिटी भी इतनी बकवास रखी गई है ना, कहीं कहीं आवाज आ रही है, कहीं कहीं से लग रहा है कि माइक कपड़ों में लगा रखा था, किसी का कपड़ा यहाँ पर छुप गया होगा तो माइक में आवाज नहीं आ रही है वहां पे, तो ये दिक्कतें हो रही हैं। वीडियो क्वालिटी आप देखो, वीडियो क्वालिटी में भी कहीं पर भी संतुष्टि नहीं मिलती है। तो बहुत ज्यादा वर्क बाकी है, मतलब एक बजट बढ़ाना पड़ेगा, काम सीखना पड़ेगा कि कैसे काम करते हैं, तो तब जाके चीजें आगे अच्छी होंगी। तो मेरे लिए तो यार ये सीरीज या फिर कहूं जिस तरीके की मैंने उम्मीदें लगा रखी है ना से जो हरियाणवी सिनेमा सेक्टर वो आगे बढ़े, तो अभी उसके ऊपर बहुत वर्क बाकी है और बहुत ज्यादा निराशा हुई है ये सीरीज देख के। उम्मीद तो यही कर सकते हैं कि आने वाले टाइम में जैसे अभी सॉन्ग के अंदर काफी ज्यादा उछाल आया हुआ है, सिनेमा के अंदर भी काफी अच्छा उछाल आए, ये हरियाणा उस सेगमेंट में भी आगे बढ़े, तो ये तो उम्मीदें यार मैं करता हूँ। देखते हैं कि कैसे ये चीजें आगे बढ़ती हैं। तो मेरे लिए तो भाई साहब अभी फिलहाल जीरो आउट ऑफ टेन, इसमें कुछ भी इंटरेस्टिंग नहीं है, बिल्कुल मुझे वाहियात चीज लगी है देखकर भी, मतलब कोई भी मजा नहीं आया उसके अंदर जब परफॉर्मेंस थी। ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, बस इतना ही कह सकता हूँ कि इसके ऊपर टाइम खराब मत करना, कुछ और अच्छी चीज़ देख लेना, ये मत देखना। तो आज के लिए इतने रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।